Hrishikesh Mukherjee नहीं होते तो किसकी नैया पार नहीं होती? कौन करने वाला है direct anand के सीक्वल को? Hello friends, welcome back to your favourite YouTube channel Bollygrad Studios. मैं अपर्णा सिन्हा आज आपके लिए लेकर आई हूँ Anand 2 मूवी से जुड़ी कई सारी, जी हाँ दोस्तों, कई सारी इंटरेस्टिंग बातें। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। बाबू मोशाय जिंदगी बड़ी होनी चाहिए लंबी नहीं, ये बेहतरीन डायलॉग साल 1971 में आई मूवी आनंद का है। इस मूवी ने दर्शकों का दिल जीत लिया था। राजेश खन्ना और अमिताभ बच्चन के अभिनय को इस मूवी में आज भी लोग भुला नहीं पाए हैं। खैर दर्शकों के लिए एक अच्छी खबर ये आ रही है कि आनंद मूवी के रीमेक की तैयारी जल्द शुरू होने वाली है। मुंबई फिल्म इंडस्ट्री में फिलहाल सबसे ऊंचे डायरेक्टर है राजकुमार हिरानी। सब बड़े निर्देशक समान भाव से राजू की तारीफ करते थकते नहीं। उन्होंने कमर्शियल और मीनिंगफुल सिनेमा को साथ लेकर फिल्में बनाई। सभी को क्रिटिक्स ने काफ़ी प्रेज और सभी ने पैसे भी कमाए। ये राजू हिरानी फिल्मों में न होते अगर Hrishikesh Mukherjee न होते। ऋषिदा की मूवी आनंद को देखकर राजू का जीवन और सोच बदल गया। उन्होंने फैसला लिया कि वो फिल्में बनाएंगे। राजू की फिल्मों पर ऋषिदा का बहुत बड़ा असर है, या यूं कहे कि पूरा असर है, जिसे आज इंडिपेंडेंट सिनेमा कहा जाता है, जिसे आर्ट हाउस सिनेमा कहा जाता है। जिन फिल्मों को ऑस्कर में जीत मिलती है उनमें जो खास बातें हैं वो सब ऋषिदा की फिल्मों में थी। जैसे उनकी स्क्रिप्ट को देख सकते हैं आप, वे कहाँ से शुरू होकर किस रास्ते होते हुए कहाँ खत्म होती, इसमें तब पॉपुलर स्क्रिप्ट राइटिंग के ग्रुप को वो फॉलो भी नहीं करते थे। उनकी फिल्मों में डॉर्मेंट क्रिएटिव नहीं रखी जाती थी। उनकी फिल्मों में हीरो हीरोइन के पीछे सैकड़ों लोग नाचते नहीं रहते थे। फिर भी उनके गाने हमें आज भी याद है। उनकी फिल्मों में वही होता था जो असल जीवन में हो सकता है, लेकिन फिर भी वो फिल्में ड्रीमी लगती थी। बहुत कम लोग जानते होंगे कि Hrishikesh Mukherjee अपनी ज़िंदगी की ऊंच नीच से सीख लेकर अपनी फिल्में बनाया करते थे। अब ऋषिकेश एक बार फिर अपने लाइफ को स्ट्रगल और एक्सपीरियंस से इंस्पायर्ड होकर आनंद का सीक्वल ला रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल ठीक सुना। मूवी क्रिटिक्स तरन आदर्श ने सोशल मीडिया पर आनंद के रीमेक की जानकारी दी है। खबरों की माने तो आनंद रीमेक की स्क्रिप्ट पर काम चल रहा है। मूवी का निर्देशन Hrishikesh Mukherjee करेंगे, लेकिन राजेश खन्ना और अमिताभ बच्चन की जगह कौन कलाकार लेगा, इन सभी बातों पर अभी अंतिम फैसला होना बाकी है। समीर राज सिप्पी और विक्रम खाखर प्रोड्यूस्ड इस मूवी के रीमेक पर बाकी खुलासे जल्द होंगे। तब तक आप बताएं कि आपने पहले कभी देखी है ये मूवी या नहीं, और अगर देखी है तो आपके सीक्वल पर क्या विचार है। आप अपने ओपिनियन हमारे साथ ज़रूर शेयर करिए। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक खुश रहें और सेफ रहें। Thank you.